Good evening friends, welcome again. आज बात करेंगे creatinine बढ़ने का क्या कारण होता है और अगर किसी का बढ़ा हुआ है तो उनको क्या करना चाहिए, कौन से अगला स्टेप होना चाहिए अगर creatinine बढ़ा हुआ है तो। तो सबसे पहले creatinine को समझते हैं कि ये हमारे शरीर में बनता कैसे है और अगर बढ़ गया तो क्या कारण हो सकता है। अब creatinine प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म से बनता है। जब मांसपेशियां उसको यूटिलाइज करती हैं, एनर्जी के रूप में यूज करती हैं, उस समय ये creatinine बनता है। तो एक मांसपेशियां जब एनर्जी का यूटिलाइजेशन करती हैं तो वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में बनता है और इसको शरीर के बाहर निकल जाना चाहिए किडनी के द्वारा। तो अगर creatinine किसी का बढ़ रहा है तो उसमें दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक तो कि किडनी काम नहीं कर रही है, फिल्ट्रेशन का काम जो कि वो ब्लड में से creatinine को निकालने का काम होता है वो नहीं कर रही है, उसकी पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा रहती है। और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि आपके शरीर में creatinine ज़्यादा बन रहा है, ज़्यादा बन रहा है उसकी भी एक पॉसिबिलिटी है। और ज़्यादातर पॉसिबिलिटी ये है कि किडनी के अंदर कुछ गड़बड़ हो सकता है। अब किडनी के अंदर किस तरह के गड़बड़ हो सकता है, कैसे हो सकता है, उसके बारे में बात करें तो शरीर में दो किडनी होती है और उस किडनी के अंदर भी काफ़ी तरह के स्ट्रक्चर होते हैं। एक तरीके से आप ऐसा समझें कि ये छन्नी है जो फिल्ट्रेशन का काम करती है, ब्लड को प्यूरिफाई करती है, ब्लड में से जो गंदगी रहती है उसको किडनी बाहर कर देती है। तो अगर किसी का creatinine बढ़ा हुआ है तो इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि किडनी में उनके डैमेज हो रहा हो और creatinine जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा उतना ज़्यादा सीवियर डैमेज हो सकता है। नॉर्मली creatinine ब्लड में 0.6 से लेके 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है नॉर्मल केस में, अगर वो पुरुष हैं तो। फीमेल्स में और थोड़ा कम होता है। अगर किसी का 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा ब्लड में creatinine आने लगे, इसका मतलब है कि किडनी अब उनकी ख़राब हो सकती है, होने लगी हो या हो चुकी हो। अब किडनी ख़राब होने की जो सबसे बड़ी वजह है, दो प्रमुख वजह है अगर मैं इंडिया में बात करूं तो पहला है डायबिटीज़। जब डायबिटीज़ काफ़ी दिन अनकंट्रोल रहती है तो वो किडनी ख़राब कर देती है। इसलिए ऐसे लोग जिनका डायबिटीज़ अभी डायग्नोज हो गया है, स्पेशली टाइप टू डायबिटीज़ है जिसमें डायग्नोसिस काफ़ी लेट बनती है, तो उनको हमेशा हर साल किडनी की जांच करानी है, जिसके लिए आपको creatinine कराना होगा। इतनी जल्दी डैमेज नहीं होता है, अगर कंट्रोल में डायबिटीज़ है तो डैमेज बहुत ही कम होता है या बहुत स्लो होता है, लेकिन अनकंट्रोल है तो फिर डैमेज जल्दी हो जाता है। तो पहला तो डायबिटीज़ है, दूसरे नंबर पे हाइपरटेंशन है, ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर में मतलब ब्लड अगर तेज़ी से किडनी के अंदर जाएगा तो उसके अंदर भी वो बदलाव करता है, उसको डैमेज करता है। तो हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ दो ऐसी बीमारियां हैं जो kidney damage के प्रमुख कारणों में से आती हैं। जितनी भी किडनी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, जितने भी पेशेंट की किडनी ख़राब होती है, उनमें जो प्रमुख वजह रहती हैं इन्हीं दो में से रहती हैं। कुछ और वजह है कि अगर मैं बात करूं कि किसमें kidney damage हो सकती है या creatinine बढ़ा हुआ है तो क्या हो सकता है, तो वो फिर बहुत सारी ऐसी हम लोग दवाइयाँ खाते हैं चाहे अनचाहे में। लंबे समय तक अगर, अगर आप कोई भी दवाई खा रहे हो, किसी भी तरह की दवाई खा रहे हो, तो डॉक्टर से हमेशा लीवर और किडनी दो जो वाइटल आर्गन है उनकी जांच कराते रहना चाहिए। सारी दवाइयाँ kidney damage नहीं कराती हैं, लेकिन कुछ दवाइयाँ स्पेशली अगर मैं बात करूँ जैसे दर्द की दवाइयाँ, दर्द की दवाइयों से kidney damage होना काफ़ी कॉमन है। और भी दूसरे तरह की दवाइयाँ हो सकती हैं जिनके जो साल्ट कंपोजिशन उसके बारे में हमें नहीं पता रहता है। बहुत सारी ऐसी हम दवाइयाँ खाती हैं जिनके बारे में पता ही नहीं रहता है कि कहाँ बनी है, किसने बनाई है, किस टाइप की दवाइयाँ हैं। तो अगर इस तरह कोई दवा चल रही है, एक साल, दो साल, तीन साल से खा रहे हैं, तो हमेशा किडनी पे ध्यान रहना चाहिए कि कहीं ये डैमेज तो नहीं कर रही है। तो डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, फिर उसके अलावा दवाइयाँ काफ़ी तरह की, इसके अलावा और भी बीमारियाँ जैसे किडनी के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है। इन्फेक्शन कई तरह के हो सकते हैं किडनी के अंदर। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो सकता है, उसमें एक पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकस होता है, एचआईवी का इन्फेक्शन है, हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन है, दूसरे भी इन्फेक्शन है। तो किडनी में इन्फेक्शन भी एक काफ़ी प्रमुख कारण है जिससे kidney damage हो सकती है। और इसके अलावा अगर किडनी के अंदर स्टोन बन रहा है, बड़ा स्टोन बन गया है, आगे रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है, तो उससे फिर धीरे धीरे बैक फ्लो होता है और किडनी में प्रेशर पड़ता है, उससे किडनी ख़राब हो जाती है। और कुछ वजहों में देखा जाए तो किडनी ख़राब होने के जो कारण है उसमें ऐसा भी देखा गया कि ऐसे पेशेंट जिनके हार्ट के अंदर प्रॉब्लम है उन केसेस में भी ख़राब होती है। ऐसे पेशेंट में जिनमें किडनी में से प्रोटीन लीक कर रहा है, प्रोटीन लीकेज की समस्या है, तो ये सारी समस्याएं में creatinine बढ़ जाता है। तो अगर creatinine बढ़ा है तो किडनी की पूरी जांच आपको कराना चाहिए। ये आप समझ गए कि creatinine का बढ़ना kidney damage का एक संकेत है, हो सकता है, और किडनी काम कर रही है पूरी तरीके से उसकी नहीं कर रही, इसके लिए आपको कुछ जांचें करानी है। तो एक तो यूरिया creatinine हो गया, इसके अलावा किडनी में यूरिक एसिड की जांच होती है, वो भी करा के देखना पड़ता है। इसके अलावा एक सोनोग्राफी की जांच है जिसमें किडनी की साइज के बारे में पता चलता है और किडनी के अंदर जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है, उसमें किसी तरीके कोई बदलाव आया है कि नहीं आया है, कार्टेक्स मेडुला की क्या पोजीशन है, दोनों सही दिख रहे हैं कि नहीं, उसके बारे में पता चलेगा। कोई स्टोन वगैरह है कि नहीं उसके बारे में पता चलता है। तो एक तो सोनोग्राफी की जांच कर सकते हैं। एक किडनी के लिए स्कैन होता है, DTPA scan होता है, जो कि GFR वगैरह कैलकुलेट करके बता देता है कि किडनी कितना फिल्टर कर पा रही है, ब्लड को कितनी अच्छे से फिल्टर कर पा रही है। तो GFR कैलकुलेशन भी बहुत अच्छे से हो सकता है। इसके अलावा urine की जांच करवाना है। अब urine की जांच में स्पेशली जो प्रोटीन है, प्रोटीन में भी Microalbumin बोलते हैं कि Microalbumin करवा लें, और एक होता है albumin creatinine ratio, ACR ratio. Kidney कितना प्रोटीन बाहर कर रही है, urine के रास्ते कितना प्रोटीन जा रहा है, जितना ज़्यादा प्रोटीन का लीकेज होगा उतना kidney damage ज़्यादा है। तो प्रोटीन की मात्रा urine में कितनी है ये देखना है। इसके अलावा रूटीन माइक्रोस्कोपी होती है urine की, जिसमें पस सेल देखना है, RBC देखना है, शुगर कितना जा रहा है, ये सारी भी चीज़ें देखी जाती हैं। पूरा किडनी का चेकअप जो कि urine में से हो सकता है, सोनोग्राफी से हो सकता है, और ब्लड में से कुछ टेस्ट होते हैं उसके माध्यम से किया जा सकता है।
तो ये तो हो गया कि kidney damage है इसलिए creatinine बढ़ा है, पर इसके अलावा भी कुछ कारण हो सकते हैं जिसमें किडनी तो डैमेज नहीं है लेकिन creatinine फिर भी बढ़ा हुआ मिल रहा है। अब ऐसा हो सकता है कि किसी के अंदर creatinine का प्रोडक्शन ज़्यादा हो। अब प्रोडक्शन की वजह एक तो हो सकती है किसी की मांसपेशियां ज़्यादा हो, ज़्यादा मसल्स होने से creatinine बढ़ा हुआ रहेगा। तो जो बॉडी बिल्डर्स होते हैं उनमें अगर creatinine कराया जाए तो कई बार बढ़ा हुआ मिल सकता है, 1.5, 1.6 तक भी मिल जाता है, 1.7 तक भी मिल जाता है। और कुछ बॉडी बिल्डर जिनकी मांसपेशियां बहुत हैं और एक क्रिएटिन सब्सटेंस लेते हैं वो लोग मसल्स की जो स्टेमिना बढ़ाने के लिए या जिम में ज़्यादा स्टेमिना बढ़ाने के लिए, creatinine एक तरीके का एनर्जी की तरह काम करता है, एनर्जी बूस्टर की तरह काम करता है। उस creatinine से, फास्फोक्रिएटिन से creatinine बनता है। तो ऐसे बॉडी बिल्डर्स में creatinine और ज़्यादा हो सकता है। तो मांसपेशियां ज़्यादा हैं या क्रिएटिन सब्सटेंस ले रहे हैं या तो प्रोटीन ज़्यादा ले रहे हैं, चाहे वे प्रोटीन खाएं, चिकन मटन खाएं या सोयाबीन खाएं या किसी और रूप में प्रोटीन अगर खाने में आपके ज़्यादा है तो creatinine बढ़ सकता है। इसके अलावा टेम्परेरी कभी फीवर होता है उस समय creatinine बढ़ा हुआ मिल सकता है कुछ दिन के लिए, प्रेगनेंसी के दौरान बढ़ा हुआ मिल सकता है। कुछ लोगों में कम पानी पीने की वजह से, डिहाइड्रेशन की वजह से भी creatinine बढ़ा रह सकता है। मतलब अगर कम पानी पीने की आदत है तो urine में से कम जाएगा तो ब्लड में ऑब्वियस सी बात है वो बढ़ा हुआ मिल सकता है। तो कुछ लोगों में ये भी वजह हो सकती है, लेकिन बढ़ा हुआ है तो आपको किडनी की जांच सबसे पहले करानी है कि ठीक है कि नहीं, और उसको मॉनिटरिंग करनी है दो महीने में, तीन महीने में, छः महीने में बार बार करा के, क्योंकि शुरुआती स्टेज में अगर हम kidney damage को पकड़ पाते हैं तो इसका इलाज फिर हो पाएगा, बीमारी को रोका जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है, आगे बढ़ने से रोका जा सकता है। नहीं तो फिर अगर ज़्यादा डैमेज हो गया है तो फिर उस डैमेज को रिवर्स नहीं किया जा सकता, ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं लाया जा सकता। तो अगर किसी का creatinine blood में बढ़ा हुआ है तो ये मैंने जो कारण बताए हैं, एक तो किडनी में समस्या हो सकती है और किडनी के आगे जो रास्ता है उसमें समस्या हो सकती है, स्टोन आ जाए, या कई बार आगे और भी दूसरी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे किसी का प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है, कोई काफ़ी बड़ा स्टोन है, कोई स्ट्रक्चर है, कोई ग्रोथ आ गई है, ये भी इस कारण हो सकते हैं। और दूसरे कारण ये है कि creatinine इसलिए ज़्यादा बन रहा है कि मांसपेशियां ज़्यादा बना रही हैं, प्रोटीन ज़्यादा खाने से, ज़्यादा एक्सरसाइज करने से, हार्ड वर्क करने से इसमें मांसपेशियां ज़्यादा यूज हो रही हों। बहरहाल किसी भी स्थिति में अगर किसी का भी creatinine 1.3 से ज़्यादा है तो उनको अपने किडनी पे ध्यान रखना है, बार बार जांच करा के। और जो मैंने दो तीन जांचें बताई हैं ये दो चार सौ में जांचें हो जाएंगी, लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है क्योंकि ये कोई सामान्य बीमारी नहीं है creatinine का बढ़ना, ये एक kidney damage का संकेत है। और kidney damage ऐसी है कि एक बार हो गई तो इसको फिर दोबारा से सुधार नहीं सकते, बड़ा मुश्किल रहता है। तो अगर किसी का creatinine बढ़ रहा है तो क्या कारण हो सकते हैं और फिर आपको क्या करना है, इसके बारे में आपको क्लियर गाइडेंस मिल गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। धन्यवाद।